हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है super senses of animals. सबसे पहले जानते हैं sense organs. Eyes, ear, nose, tongue, skin, ये senseorgans हैं जिनसे कोई भी animals अपने आसपास की चीज़ों के बारे में पता करता है, जानता है, सुनता है, सूंघता है और फील करता है। इन्हीं super sense का इस्तेमाल कुछ animals अपने शिकार पकड़ने में भी करते हैं। सब पहले है, सबसे पहले एंट। एंट चींटी, ये अपने पीछे एक स्मेल छोड़ती हुई चलती है जिससे कि इसके पीछे आने वाली चींटियाँ उसी स्मेल को सूंघते हुए पीछे पीछे चलती हैं और एक रास्ता ढूंढ लेती हैं। नेक्स्ट है सिल्क वॉर्म। यह कई किलोमीटर दूर से अपनी फीमेल को सूंघ कर ही उसके बारे में पता लगा सकता है। नेक्स्ट है डॉग्स। तो डॉग के पास हमसे, इंसानों से दस हज़ार गुना ज़्यादा स्मेलिंग पावर होती है और इनकी हेयरिंग पावर भी बहुत स्ट्रांग होती है। ये धीमी से धीमी आवाज़ को भी सुन सकते हैं। इसीलिए इन्हीं गुणों के कारण, इसी super sense के कारण पुलिस और बाकी के रेस्क्यू ऑपरेशन में डॉग्स का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है डॉल्फिन। डॉल्फिन डॉल्फिन एक दूसरे को मैसेज करने के लिए डिफरेंट टाइप की साउंड्स का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है ईगल। ईगल के पास देखने की एक super sense होती है। यह आसमान से उड़ते हुए उड़ते हुए भी ग्राउंड पर एक छोटे से चूहे को भी देख सकती है। इंसानों से कई गुना ज़्यादा एकदम साफ साफ ईगल देख सकती है। नेक्स्ट है बैट। बैट यानी चमगादड़। चमगादड़ के पास एक super sense होती है जिसे स्पेशल सोनार सिस्टम या इको लोकेशन भी कहते हैं। ये उसका यूज़ करती है और अपने शिकार का पता लगा लेती है। नेक्स्ट है मॉस्किटो। मॉस्किटो मनुष्य की गंध को लगभग 165 फीट की दूरी से भी सूंघ सकता है और अपनी इसी super sense की वजह से यह अंधेरे में भी इंसानों का पता लगा लेता है।
नेक्स्ट है एप। ये एक डिफरेंट टाइप की साउंड का यूज़ करते हैं एक दूसरे को मैसेज करने के लिए। अगर खतरा आसमान से हो तो एक अलग टाइप की आवाज़, और अगर खतरा ज़मीन से हो तो एक अलग टाइप की आवाज़ यूज़ करते हैं, जिस उस आवाज़ को समझते हुए बाकी के जो मेंबर होते हैं वो अलर्ट हो जाते हैं।
नेक्स्ट है टाइगर। टाइगर इसको, इसमें रात में हमसे छः गुना अधिक साफ देख सकता है। इसके जो मूछों के बाल होते हैं वो हल्की सी वाइब्रेशन में को भी पता लगा लेते हैं। इसके कान डिफरेंट डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं और जिसकी वजह से ये हल्की से हल्की साउंड को भी सुन सकता है। इसकी जो दहाड़ है, रोर है, वो तीन किलोमीटर दूर तक सुनाई दे सकती है। बाकी इसके अलावा भी कुछ animals हैं, जैसे कि काउ है, फिश है, कैट है, बफेलो है, पिग है। ये इनके अंदर भी कुछ एक super senses होती हैं। एक छोटी सी घटना है कि दिसंबर 2004 में अंडमान आइलैंड पे कुछ ट्राइब्स ने नोटिस किया कि उनके animals कुछ अजीब सा बिहेव कर रहे हैं। वे लोग आइल तब उन्होंने इनके इनके जो बिहेव था उसको समझते हुए आइलैंड के एक सेफर पार्ट में यानी अपर साइड में चले गए और कुछ ही समय बाद एक सुनामी आइलैंड से टकराई, लेकिन ये सारे लोग और ये जानवर बच गए जो कि एक सेफ जगह पर जा चुके थे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।